ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली, मैं चाहता हूँ कि अपने आँख, कान, सारे सेंसेस खोल के इस वीडियो को दो से तीन मिनट अपने समय का, कीमती समय का दीजिए। और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो 1947 में घटना ऑलरेडी हो चुकी है, देश का विभाजन ऑलरेडी हो चुका है, उसके आधार पर देश कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं फिर से पहुंचने वाला है। और इस बात के लिए बहुत लोगों ने ऑलरेडी सचेत कर दिया है, लेकिन बहुत लोगों की बुद्धि नहीं खुलती। लोग सोचते हैं अब नया BHARAT है, लोग सोचते हैं कि अब लोग जागरूक हो चुके हैं, ऐसा नहीं होने देंगे। अब लोग सोचते हैं कि हम मेजॉरिटी में हैं तो हम ऐसा कैसे होने देंगे। कुछ भ्रम है, आप थोड़ा क्लियर कर लीजिए तो ज़्यादा सही रहेगा। आप तब भी मेजॉरिटी में थे, लेकिन चीज़ें हुई। उस वक्त के लीडर भी काफ़ी अवेक थे, काफ़ी बड़े बड़े फ्रीडम फाइटर्स थे, काफ़ी बड़े बड़े नेशनल लेवल के लोग थे जो इस चीज़ को रोक सकते थे, लेकिन ये चीज़ हुई। दो दो इस्लामिक कंट्रीज़ बनी इसी BHARAT में से निकल के। अब नौबत ये आ गई है कि छोटे छोटे तबकों में ये बातें उठने लग गई हैं कि हमें एक अपनी टेरिटरी दे दी जाए जो वहाँ जहाँ पे सिर्फ मुसलमान रहें। मतलब एक तरीके के एक दूसरे विभाजन की बात चल रही है। अभी तो चलिए धीमी धीमी आवाज़ में कुछ कहा जा रहा था। आंध्र प्रदेश के एक पास्टर ने, जिनका नाम उपेंद्र है, उन्होंने कहा कि BHARAT को दो हिस्सों में बांट दिया जाए और एक हिस्सा क्रिश्चियंस को दे दिया जाए, और अगर ऐसा हो गया तो हम शांत रहेंगे, हम कुछ नहीं बोलेंगे, हमें कोई आपत्ति नहीं होगी। ये घटना बहुत पुरानी नहीं है, तीस अगस्त की ही न्यूज़ है ये। मैं आप लोगों को कई बार सचेत कर चुका हूँ कि साउथ INDIA में कुछ बहुत बड़ी बड़ी हलचल हो रही है, लेकिन हम इग्नोर कर दे रहे हैं, हम नोटिस ही नहीं करते। क्योंकि क्या हुआ था कि जब आक्रांता आए थे या ब्रिटिशर्स आए, जो भी आया, उन लोगों ने नॉर्थ INDIA को बहुत बुरी तरीके से अफेक्ट किया। जगह टेम्पल्स लूटे, तोड़े, सारी जितनी लूट कन्वर्जन हुई, सब बहुत ज़्यादा, मतलब सारा डिस्ट्रक्शन नॉर्थ INDIA में मेजॉरिटी बेसिस पे हुआ, लेकिन साउथ में बहुत अच्छे से छू नहीं पाए वो। तो इसलिए अब उनकी नज़र साउथ में है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। सीक्वेंस ऑफ इवेंट को ध्यान से देखते जाइएगा। अगर आप मुझसे एग्री करते हो तो वीडियो को शेयर करिए, लोगों को जगाने की कोशिश करिए। ये आर्टिकल आप देख रहे होंगे, इसमें लिखा जा रहा है Tamil Nadu to use two thousand kilo temple jewels to generate income. शायद इन्हीं कारणों की वजह से सदगुरु ने एक मुहिम चलाई कि भैया टेम्पल्स को, साउथ INDIA के टेम्पल्स को फ्री किया जाए, वरना ये लोग लूट लेंगे, ये लोग लुटेरे हैं। सरकार में नॉर्मल इंडियंस नहीं बैठे हैं, क्रिश्चियन माइंडसेट वाले लोग बैठे हैं जो BHARAT को फिर से लूटना चाहते हैं। अभी कुछ दिन पहले टाइम्स ऑफ INDIA में ये आर्टिकल छपा था, ये पेपर छपा है, मैं पेपर की कटिंग दिखाना चाहता हूँ। Carbon dating shows Tamil Nadu civilization three thousand two hundred years old. Tamil Nadu civilization, Indian civilization कहने में इनकी क्या हालत ख़राब हो रही थी, इनको कौन, इनकी कौन सी नानी मर रही थी? क्या फ़र्क है तमिल सिविलाइजेशन में और इंडियन सिविलाइजेशन में? क्या आपको यह नहीं लगता कि आपके एक सबकॉन्शियस माइंड में एक ये चीज़ फिट कराई जा रही है कि tamil nadu और रेस्ट ऑफ द कंट्री अलग अलग चीज़ है?
इसी तरीके से धीरे धीरे आपको घुट्टी पिलाई जाती है और जब ये दिन नज़दीक आ जाता है तो आपके पास विरोध करने की क्षमता ही नहीं होती, आपके पास खुद के तर्क नहीं होते, क्योंकि आपको इस तरीके से ब्रेन वॉश किया जाता है कि आप प्रिपेयर हो चुके होते हो यहाँ ये दिन तो देखना पड़ सकता है। हाँ, और लॉजिकल भी है, जब सिविलाइजेशन अलग अलग है तो बुरी बात क्या है। फिर उसी तरीके से एक बेवकूफ़ राहुल गांधी नाम का व्यक्ति कहता है कि, मैंने ये वीडियो भी सुनी है, आपको मैं बस पोस्ट दिखाना चाहता हूँ, power of goddess Lakshmi Durga Saraswati has diminished due to Modi government. ये राहुल गांधी का कहना है, आप क्लिप भी देख सकते हैं, मिल जाएगी क्लिप आपको। अब मैं ये सोच रहा हूँ कि ये जो देवियाँ हैं, मतलब लक्ष्मी धन नहीं होती, वो धन की देवी हैं, सरस्वती ज्ञान की देवी हैं, ये लोग देवियाँ हैं। इनकी पूजा से, इन इनका ध्यान करने से लोगों को चीज़ें प्राप्त होती हैं, ज्ञान प्राप्त होता है, चीज़ों को प्राप्त करने की क्षमता प्राप्त होती है। लेकिन आपने डायरेक्ट रिलेट कर दिया कि इकोनॉमी गई तो मतलब लक्ष्मी गई, मतलब ये लोग तो मटेरियलिस्टिक लोग हैं, मटेरियलिस्टिक गॉड हैं, इनका होना ना होना बराबर, ये तो छोटे मोटे डिसीजन से अफेक्ट हो जाते हैं, गॉड से अफेक्ट हो जाते हैं। कुछ समय पहले की बात है, मैंने इस पर वीडियो भी बनाई थी कि आंध्रा में लगातार सीक्वेंस ऑफ इवेंट जब से जगन मोहन रेड्डी की सरकार आई थी, सौ से ऊपर मूर्तियां मंदिर टूटे थे, डैमेज हुए थे, वेंडलाइज हुए थे, डिस्ट्रक्शन मचा था, सब कुछ हुआ था पूरा, मतलब एक तरीके का अलर्ट जारी हो गया था कि ये सब चीज़ें लगातार हो रही हैं, पुलिस प्रशासन हरकत में आ गया था। ये चीज़ें साउथ में क्यों हो रही हैं? साउथ में मंदिर मूर्तियाँ क्यों टूट रही हैं? साउथ को अलग सिविलाइजेशन घोषित करने की कोशिश क्यों की जा रही है? जब भी हम भाषा की बात करते हैं कि हिंदी को एक नेशनल लैंग्वेज की तरह ट्रीट किया जाए, जैसे आप पूरे देश में सबसे ज़्यादा इंग्लिश बोली जाती है, अगर कोई एक लैंग्वेज जो सबसे ज़्यादा बोली जाती है तो वो इंग्लिश है। तो अगर क्यों ना, जैसे चाइना ने भी एक पॉलिसी अपनाने की कोशिश की कि हम इंग्लिश को अपने एजुकेशन सिस्टम से हटाएंगे ताकि वेस्टर्नाइजेशन ना हो, वेस्टर्न वर्ल्ड हमें डोमिनेट ना करे। हम अगर ट्राई कर रहे हैं कि हम हिंदी को इम्पोज करें या फिर हिंदी को एक ऑप्शनल लैंग्वेज की तरह इंट्रोड्यूस करें ताकि सबको एक कॉमन लैंग्वेज पता हो, जो कि एक इंडियन लैंग्वेज हो, नेटिव लैंग्वेज हो, क्या बुराई है? तो सबसे ज़्यादा अपोज साउथ से ही आता है। ऐसा क्यों? तो इसको क्या ये नहीं समझा जाए कि अब इस्लामिक वर्ल्ड के बाद क्रिश्चियन वर्ल्ड, वेस्टर्न वर्ल्ड ये चाहता है कि भारत को किस तरीके से तोड़ा जाए, भारत को किस तरीके से दो टुकड़े किए जाएं और एक क्रिश्चियन कम्युनिटी को मजबूत करके क्रिश्चियन वर्ल्ड स्थापित किया जाए भारत में। तभी आप देख रहे हैं कि अभी हाल ही में Dismantling Global Hindutva चल रहा है। इसके तहत लोगों के दिमाग में ये चीज़ें भरने की कोशिश की जा रही है कि कैसे हिंदुत्व तो एक नेगेटिव टर्म है, एक ऐसी सोशल आइडियोलॉजी है, पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है जो लोगों को परेशान करने के लिए, टेरर फैलाने के लिए, एक नेगेटिव प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए बनी है। हिंदुत्व का मतलब तो टेरर होता है, सारी जितनी भी बैड एक्टिविटीज़ होती हैं, सारी जितनी भी नेगेटिव फोर्सेज होती हैं, वो हिंदुत्व से ही निकली हैं और कैसे वो पैर पसारा है, इसको रोकने की ज़रूरत है। इस वीडियो में मैं कुछ चीज़ें क्लियर करना चाहता हूँ। मुझे ना दिक्कत मुसलमानों से, ना दिक्कत क्रिश्चियन से, मुझे हर उस आइडियोलॉजी, हर उस माइंडसेट से दिक्कत ही नहीं, हेटरेड भी है, नफरत भी है और मैं उससे लड़ूंगा भी, उस हद तक लड़ूंगा जब तक इसको असफल ना कर दूँ और सबका साथ मुझे चाहिए होगा। उस आइडियोलॉजी से मुझे प्रॉब्लम है जो ये कहती है कि हम भारत में हिंदुओं को ख़त्म कर देंगे, जो आइडियोलॉजी ये कहती है कि जो सनातन धर्म है वो तो वीकर सेक्शन है, जो जो कमज़ोर लोग हैं वो मानते हैं, जो बेवकूफ़ लोग हैं वो मानते हैं। हमें अपना सुपीरियर प्रीमियम जो क्वालिटी का रिलीजन होता है उसको थोपना है उनको, उनके ऊपर, तभी वो मुक्त होंगे इन सब चीज़ों से, फालतू की चीज़ों से, मूर्ति पूजा से, पत्थरों की पूजा से। तो जिन जिन लोगों को लगता है कि वो भारत को अपने तरीके से बदल लेंगे, जिनको लगता है भारत में लोगों को कन्वर्ट कर जाएंगे, मंदिरों को तोड़ लेंगे, हिंदुओं को लूट लेंगे, हिंदुओं को कन्वर्ट कर लेंगे, इन लोगों से मुझे प्रॉब्लम है। एंटी HINDU, एंटी भारत लोगों से मुझे प्रॉब्लम है। अगर आपके थॉट प्रोसेस में एक सेकंड के लिए भी थॉट आता है कि हिंदुओं को बदनाम कर लेंगे, उनको ख़त्म कर देंगे, उनको तोड़ देंगे, उनको कन्वर्ट कर लेंगे, या फिर भारत को बर्बाद करने की सोच भी रहे हैं आप, तो मैं आपके खिलाफ हूँ, चाहे आप जो भी हो। इस वीडियो में इतना ही। मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, इस सीक्वेंस को समझने की कोशिश करिए कि मंदिरों को तोड़ने से लेके, भाषा के विरोध से लेके, फिर मंदिरों को लूटने से लेके एक नए देश की मांग तक इनकी साइकोलॉजी को समझिए, इनके एजेंडा को, प्रोपेगेंडा को समझिए और इसको तोड़ने की कोशिश करिए। इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।